दोस्तों अगर आप भी महिंद्र सिंग धोनी को खतरना खिलाडी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर किशेगा दोस्तों MS धोनी ने मारा दुनिया का सबसे लंबा छक्का तो दंग रह गया पूरा स्टेडियूम जेहां दोस्तों IPL 2023 के उपनिंग मुकाबले में गुचरात के खिलाफ महिंद्र सिंग धोनी ने अपना विकराल रूप धारड करते हुए दुनिया का सबसे लंबा छक्का लगा दिया लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है महिंद्र सिंग धोनी और हार्दिक पांट्या में से कौन विस्फोटक बल्लेबाज है अपने जवाब कॉमेंट में जरूर बताइए दोस्तों IPL 2023 का ओपनिंग मुकाबला गुजरात और चिन्नई के बीच में खेला गया जहां पर इस मुकाबले में टॉस हार कर पहले बल्लेबाजी करते हुए चिन्नई ने 20 ओवर के अंदर 177 विकेट के नुकसान पर बना दिये इस दोरान पारी की शुरुआत करने के लिए रितुराज गायकवार्ड ने धाबर्थोड अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए 50 गेंदो पर 92 रनों की पारी खेली लेकिन इनका साथ किसी भी बल्लेबाज ने नहीं दिया हलांकि अंत में MS धोनी ने बेहितरीन बल्लेबाजी करते हुए टीम को 170 के पार पहुचा दिया था और इस दोरान MS धोनी ने तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए 7 गेंदो पर एक चौक्या और एक छक्की की मदद से 14 रनों की पारी खेले इस दोरान MS धोनी ने दुनिया का सबसे लंबा चक्का भी जड़ दिया जिसको देखकर पूरा स्टेडियम चैरो खाने चित रह गया था जेहां दोस्तों अंतिम ओवर में MS धोनी ने सामने गेंद बाज़ी करने के लिए लेचल आये इस दोरान पहली दो गेंदों पर दो दिया जहां पर उन्होंने ये चक्का बोड़े ही आसानी से मेड़ान की तरफ लगा दिया था आपको बता दे महेंदर सिंग धोनी ने ये चक्का बोड़े ही आसानी से गेंदबासी लेचल के सामने 85 मीटर का लगा दिया था जिसको देखकर पूरा स्टेडियम धोनी धोनी के नारों से गूज उठा और इसी के साथ महेंदर सिंग धोनी ने चन्नाई के लिए 200 छक्के भी पूरे किये और किसी भी टीम के लिए 200 छक्के पूरे करने वाले खिलाडियों की सूची में धोनी पांचमे नंबर पर आ गये हैं अलांकि ये चक्का दुनिया का सबसे बड़ा चक्का नहीं था लेकिन धोनी के बल्ले से कोई भी चक्का काफी जादा महत्वण होता है दोस्तों महेंदर सिंग धोनी की छोटी सी पारी को आप दस में से कितने अंक देना चाहेंगे हमें अपने जवाब कॉमेंट में जरूर बताइए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें